ही धिल से संबन्दित रोग और लिट प्रेशं वहां है विटाल है। हो दिए मझ के सब्रेश हमारे टेश के बहुत सारा ऑपएично सल्टिया ईशनल में। सबसे पहली बात मैं मुझे आप सब लोग जानते हैं फिर भी मैं इंक्रोड़क्शन दे देता हूं देजपाल सिंग मेरा नाम है पंजाब में कपूतला शहर में मैं रहता हूँ दोक्टर विश्बू पर चौदरी जी से एक साल की महींने पहले लगबग मई 2019 में मैंने उनको पहली बार सुना उसके बाद तुरंत ही मैंने डिजाइट किया उनकी डाइट को उद पर लागू किया और उनका ट्रेनिंग डाइपरी का ट्रेनिंग लेने के बाद फिर कोड़ करना शुरू किया लोगों को इस डाइट के बारे में बताना शुरू किया और बहुत अच्छा रिजल्ट मिला मुझे खुद पर भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिला और जिन लोगों को भी डाइट बताई कि सबको इस डाइट से बहुत अच्छा लाब मिला सबसे पहला सवाद कि आज जो भी बात हम दिल के रोगों के बारे में करेंगे जो भी बात आज हम करेंगे आप सब लोग उस बात में यकीन क्यों करें क्योंकि पूरी की पूरी medical science कुछ और बोल रही हैं और हम लोग कुछ और बोल रहे हैं तो जो बजपन से आप सुनते आ रहे हैं, उससे कुछ अलग बात आपको बताई जाएगी, आप इस बात पे विश्वास क्यों करें। उसकी केवल एक ही वज़ा है, क्योंकि ये जो बात आज मैं करूँगा, ये बात मेरी बात नहीं है। ये मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं बोलूँगा, ये पूरी की पूरी बात डॉक्टर विश्वरु प्राय चौदरी जी से ली हुई ट्रेनिंग है। और आप बोलेंगे कि हम डॉक्टर विश्वरु प्राय चौदरी जी की बात पे भी क्यों विश्वास करें। उनके पास पूए मैडिकल डिगरी नहीं है। हम बहुत सारे डॉक्टराइब बोल रहे हैं कि डॉक्टर चौदरी लोगों को गुमराह कर रहे हैं। वह गलत बोल रहे हैं। उनकी बात में कोई लॉजिक नहीं है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि डॉक्टर विश्वरु प्राइच चौधरी एक भी बात, not even single word, एक भी बात अपने मूँ से ऐसी नहीं निकालते हैं, जिनका उनके पास तूफ नहीं होता, evidence नहीं होता, और डॉक्टर विश्वरु प्राइच चौधरी जी भी ये बोलते हैं कि ये सारी की सारी education मेरी नहीं है, ये सारी की सारी research मेरी नहीं है, ये पूरी की पूरी research medical science की ही है, लेकिन उस research का एक बड़ा हिस्सा जो है लोगों से शुपा दिया जाता है, वो लोगों के सामने नहीं आने दिया जाता, मेरी कोशिश केवल ये है कि मैं उस को medical science की वो research जो लोगों के सामने आज तक नहीं आने भी उसको खोज-खोज के लोगों के सामने ला रहा हूँ, मेरा इतना ही काम है, तो आप सब लोग जानते हैं, आपने सब बहुत सारे videos देखे होगे डॉक्टर चौदरी के, तो वो हमेशा ये बात बोलते हैं कि ये research मेर मेरी बढ़ाई भी नहीं है, अगर आप चाहते हैं इन सब चीजों के evidence तो आप www.bishwarup.com पर जाके, ये सारे research paper, सारे evidence वहां मौजूद है, आपको मिल जाएंगे, उनकी books है, किताबे हैं, उनमें सारे के सारे evidence आपको मिल जाएंगे, ये एक वज़ा है कि हम उनकी बात से विश्वास करें, मैं क्योंकि अपनी तरब से एक भी शब्द नहीं बोलूँगा, जो बोलूँगा, वही बोलूँगा, जो मैंने उनसे सीखा है, इसलिए आप ये समझ सकते हैं, कि ये बात डॉक्तर विश्वरु प्राइट जादरी जो बात से अलग बिल्कुल नहीं है, तो हम बात करते हैं, बलंड प्रेशर, हमें ये समझना होगा, बलंड प्रेशर के बारे में हमारे मन में बहुत सारा अधर होता है, आज ये बताया जाता है कि छोटे से बच्चे से विश्वाब पूचेंगे, तो बता देगा कि नॉर आपको उसको नॉर्मल रखने के लिए एक दवा आनी होगी, जो आपको सारी जिंदगी खानी होगी, और ये भी बोला जाता है, हाई बलंड प्रेशर का कोई इलाज नहीं है, ये केवल इसको कंट्रोल में रखने के लिए आपको एक नहीं बहुत सारी दवाए कानी होगी, सबसे पहले बलंड प्रेशर की एक गोड़ी शुरूप की जाती है, उसके बाद एक बलंड चिनर को साथ में लगा दिया जाता है, फिर टेस्ट किये जाते हैं, आपको एक और दवा साथ में लगा दी जाती है, जिसको कोलस्तोल लोरिंग द्रग बोला जाता है, तो आज मै 79, 1980 की बात करें, तो तब एक साथ सौ को नॉर्मल बलंड प्रेशर माना जाता है, यह अंकड़े बताते हैं, यह इसके बहुत सारे एविडेंस हैं, कि 1979 के आज पास, अगर आपको कोई दिक्कत है, किसी को भी आवाद नहीं आ रही है, तो कुछ भी आप अपना ओडियो अन करके बता सकते हैं, अगर कोई दिक्कत है, तो अज़र्वाज आप अपना ओडियो बंद रखिए, हैंड आप करेंगे, आप तो हो सकता है, मेरा ज्यान ना जा पाए आप सिंपल अपना ओडियो अन की दिये, और मुझे इंट्रप्ट कर सकते हैं, अगर कोई दिक्कत है, तो आवाज नहीं दे रही है, जा कोई और दिक्कत है, तो मैं बात कर रहा था, कि हमें ये देखना होगा, बहुत सारी बातें, रिसर्च की बातें नहीं होती हैं, एक सो साथ सौ नर्मल लेवल बोला जाता था, तब हार्टएटक जाना होते थे, या जब इसको 120-80 कर दिया गया है, तब हार्टएटक ज्यादा होती हुत्युतू हैं, क्या ब्लड प्रेशर के लेवल को 160-100 से 140-90 किया गया, तब क्या हार्टएटक कम हुए, या फिर 120-80 कर का जवाब बिल्कुल है कि बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ क्योंकि ब्लड प्रेशर के इस पैरामीट्र को नीचे लाने के लिए एवल और एक ही वज़ा थी वह यह थी कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को दवा खाने के लिए लगा दिया जाए और इसके पीछे कोई बहुत बड सब्सक्राइब बहुत बड़ी कुछ नहीं है तो हमें समझाती है कि जब एक साथ सौ था नॉर्मल ब्लड प्रेशर तब अगर 10% लोग ही ब्लड प्रेशर की दवा खाते थे जब इसको 120 कर दिया गया है तो 50% से ज्यादा लोग है जो ब्लड प्रेशर की दवा खाना शुर जो नहीं और जो इसको नहीं ब्लड फ्रेशर होता कूह है क्यों हमारी बोठी मैं प्रेशर होता है जिसको दो नग्रेशर हो ऊस बात को हमें संद्राइब हुए हैं गुलते हैं और बलड हमारी नाडियों में घूमता है तब वह सारे के सारे इंग्रीडेंट वो फूड हमारे जोगता है वो पुरा का पुरा न्यूट्रिशन हमारे सेलों तक पॉंट है जब हमारा ब्लड नाडियों में घूंगता तो वो ब्लड घूंगता रहे केवल इसी वज़े से ब्लड में प्रेशर दिया जाता है हमारा अंदर एक पुर्जा लगाया गया जिसको हार्ट बोलते हैं दिल बोलते हैं और उसकी यह जिर्थी है कि वो हमेशा धर्कता रहे और ब्लड को पंप करता रहे जिसकी वज़े से ब्लड में एक प्रेशर होता है उसी को हम ब्लड प्रेशर तो यह क्या हाई ब्लड प्रे बुरी बात है क्योंकि इसे ब्लड प्रेशन करना बंद कर दीए कि अब आप उस स्थिती में से बाहर आईए आप थोड़ा-थोड़ा अपने हाथ हिलाना शुरू कि दिये कैसी आप लुटिया में तो आपका विपी और हुगा फिर आप खड़े होगा चलना शुरूख की दिया आपका बीपी और ही होगा और जब आप तेजी से भागेंगे तो आपका बीपी फायर रेंज पे जला जाएगा जहां ये डॉक्टर बोलते हैं कि अब आपको कभी भी हार्ट एक इसका मतलब हो अगर हाई वीपी बिमारी है तो क्या हम सारे खिलाडियों को बोल दे क्या आप खेलना बंद कर दीदिए आप किसी टूर्णेमेंट में जाना बंद कर दीदिए क्योंकि जब आप दौरते हैं जब आप खेलते हैं तो आपका ब्लेड प्रेशर हई हो जाता है हा अब हमें समझाती है कि ब्लेड प्रेशर का लो होना या हाई होना इस बात से संबंद्ध है कि हमारे सेलों को खुराग की कितनी जरूरत है कि जब हम मेडिटेशन करने होते हैं हम आराम करने होते हमारे पूरे के पूरे सेल वर्किंग में नहीं होते हैं इवन हम सोच भी कुछ नहीं रहे तो दिमाद के सेल भी आराम करने होते हैं तब हमारे सेलों को खुराग की कम जुरूरत होती है तो हमारे सेल खाने के लिए चला करते हैं तो बॉडी के अधिक हिस्सों के सेल काम पर लग जाते हैं और वो चिलाना शुरू कर ज़िए कैसे कैसे एक बच्चा भूख से चिलाता है तो मां को पता चल जाता है कि इसे दूद चाहिए इसे खुराक चाहिए से खाना चाहिए वैसे ही जब हमारे सेल चल जाते हैं ब्रेन को पता चलता है कि हमारे सेल भूके हैं तो वो हार्ट को एक मैसे देता है कि आप प्रेशर को बढ़ाईए तो कि सेल भूके हैं उन तक खुराक नहीं पहुंच नहीं आप प्रेशर को बढ़ाईए दिल प्रेशर को बढ़ाता है ख ब्लड प्रेशर को एक निष्चित सीमा में रखना होगा, आपका डृ मारी आपको आपको नमबर दे वो हार्ट को मजबूर करते है कि तुम धीरे-धीरे पंप करो टाके बल्ट प्रेशर का नमबर कम करो तो अगर आपने एक गौनी आपने भाम अापने पर्विशने लिए नहीं पडली में प्लद प्रेशर रहाए जब आप भागेंगे तब बोड़ी को भुलड प्रेशर भी हाई जाहिए और हो फूराइबल हैए झालों को पूरी जाना फुराग मिलेगी तभी आप भाग पाये और वो भुराग तभी मिलेगी जब ब्लड प्रेशर हाइए होगा तभी तो एक गाड़ी लेने जाते हैं व ऐसकी स्क्रूदियरिदा का निकलते लिए आपल निकलते ही ऐसी गाड़ी जिसकी आपना बढ़ा सकते हैं तो निश्चेटत ऑरने तॉप रिजल्ट आयेगे क्या बाहर निगते ही लगों ने पृट प्रेशर बढ़ता नहीं है आप इस बात को समझ ली दिये जो लोग दवा खाकर अपने ब्लाइट प्रेशर को एक लेवल पे निस्ट लेवल पे बांध कर रखते हैं उनकी बॉड़ी कभी खुद को प्योर नहीं करते हैं तो कि हमारी बॉड़ी में एक सिस्टम है हमारी बॉड़ी खुद को क्योर करती है हमारे सेल जब बिमार होते हैं तो वो खुद को ठीक करने का एक पुरा सिस्टम है हमारी बॉड़ी में लेकिन जब हमारे श्रीर के किसी भी बॉड़ी के किसी भी आर्गन के सेल बिमार होगे उनको खुदको प्योर करना होगा, तब उनको sugar level भी body को बढ़ाना होगा, और blood pressure मि बढ़ाना होगा, तभी उन sailों तक पुरात पहुदेगी, तब वो आपने आपको प्योर कर पाएँगे, तो जो लोग लगातार blood pressure की dwa खाते हैं, उनकी body खुदको kg कभी नहीं कर पाती, वो लोग हमेशा लगातार और विमार और विमार और विमार होते जाते हैं इसलिए बलड प्रेश्र की दवा कोई आपके फायदे के लिए नहीं दी जाती है बलड प्रेश्र की दवा कोई आपको तंदुरुस्त करने के लिए नहीं दी जाती है blood pressure के parameter को नीचे कोई आपके भले के लिए नहीं लाया गया है, इससे फायदा जरूर हुआ है, किसको केवल उन कम्पनियों को जो ये दवा बनाती है, मानवता को इसकी का कोई लाब नहीं हुआ है, blood pressure के parameter को नीचे लाना और लोगों को ये सिखाना कि आपको blood pressure को high नहीं होने ईससे आपको एक लेवल के रखना है, ये सारी शिक्षय जो दी जाती है, इससे एक ही रिप्ति का एक ही तरह के लोगों का लाब होता है, वो है वो लोग जिनके पास दवा बनाने की वो कम्पनियां है, जहां वो दवा बंती है, उनके उनके खाजाने में पैसा हमारी जेव से निकल के जाता है और किसी को लाव इसवार कर नहीं होता आपका सवाल होगा क्या ब्लुप नहीं घानी तहीं ट्रहिए बिल्कुल नहीं खानी गता है अपको अपको कोई शिंप्टम आता है बिना वज है आपको को चक्ट कर आ रहा है दिना वजह आपकी पॉल्डि में किसी तरह का कोई लक्षण आ रहा है तब आप लचीज दवर दोगों मुशीनें घर लाके रख लिए लगातर ब्लड प्रेशिर को चेक किया जाता है हम यह अगर पूरी सर्छ को भोज कर यह एक oramaक बनाया है दो तोसे आगल और दो इस माला योड़ा बना के यह और ऽहोड़ Willem के रिसर्च नहीं है कि पूरी दुनिया के जितने लोग बलड प्रेशर की दवा खा रहे हैं उनमें से 60% लोग ब्लड प्रेशर के मरीज नहीं है वह वाइटीय कोड़ तो अगर लगातार और अगर एक बार आपने कभी लगातार आपका नीचे उपर वाड़ा करके 200 लगातार वो नीचे आई नहीं रहा तब हमें जोचना पड़ेगा कि हमारे अंदर कहीं को ब्लॉकिज हो तक ब्लॉकिज मतलब हमारी वो नाड़ी जिसमें से ब्लॉकिज फ्लो करता है उसका रास्ता टाइट हो गया है जिसकी वजह से प्रेशर लगातर बढ़ रहा है और नीचे आई नहीं रहा तो उसके बार कि हमें दवा खानी होगी बिल्कुल नहीं दवा खानी होगी उसके लिए प्रेशर एक महीना लगेगा हर तरह की ब्लॉकिज जो है वो दूर हो जाएगी खत्म हो जाएगी और आप इस बात को अपने दिमाज से निकाल दीए एक भी दवा अब तक एलो पैसी में एसी नहीं है जो ब्लॉकिज अब हम ब्लड प्रेशर के बाद अगली बात करते हैं किसी व्यक्ति को घवराहत होती है शाती में दर्द होता है पतीन ना आता है उसको वो बोलता है कि अब इसके नारियों में देखो जी ब्लॉकिज हो गई यह एक पर आप तो एक टार डाली जाती है उसमें से पता चलता है पताएnda पटार होता है इसको के साथ पता है और बता दिया जाता है अब इसके स्टंट डलेगा तो अपको घ्र जाएक Centव लेगा लाए करने होगी आपको एक नई जाड़ी निकालेगे वह लगा देगे तो आप पर यह ठीक हो जाएगा सब कुछ है मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं रिसर्ट यह बिताती है कि स्टंट डालने से जा बाइपास सर्जिरी करने से बाइपास सर्जिरी में 5-7 रुपया सर्च इस बाइपास सर्जिरी तो यह बिल्कुल गलत है वह इस तेंट ड़वाने की जूर्ट नहीं है को बाइपास सर्जिरी हम लोग साबित कर चुकी है मैं खुद ऐसे पेशन्ट को ठीक कर चुका हूं जिसको भाइपास सर्जिरी बोल जिया गया था फिर तीन महीने के सब्सक्राइब कर चुका है तो हम केवल डियाइटी डैसे उसको ठीक कर सकते हैं और वाइपास सर्जिरी की जुरूफत नहीं पड़ेगी अगली चीज है कोलस्तोल के बारे में हमें सिखाया गया है कि आपके बलद में अगर कोलस्तोल की मात्रा ज्यादा है तो आप ब्लॉ कि कोलस्तोल का कोई इंप्क्ट नहीं है और है के वजह से हार्ड शुरूफता की फील से कहरत कि नहीं होता है हाइगलों नहीं बनता है वह जो दवा आपको दी जाती है को नुस्तोल कंब के लिए खतर्ना का दावा है उसके बारे में जिस दावा के पीछे स्ट इए बारे में में जिस दवा न Gito City को ब secrets zam हहां विडिबी व को घर जाकर फेखे किये मत और आपके लिए बहुत खतरना क competitors सब्सक्राइब करने में दिक्कत आती है बच्चा पैदा करने में दिक्कत आती है बच्चे पैदा नहीं सब्सक्राइब करने की दवा शुरू किया क्या आप तब से तंद्रुस्त में दूस्त कर रहे हैं या तब से आप और जबा बिमार हो रहे हैं एक ही चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तों समय कम है खत्म हो जाएगा पांच-छै मिन्त बाकियां चैनल में मैं आपको दो तीन बाते बहुत इंपॉर्टन बताना चाहता हूं एक बात ध्यान में रखना है आज तक हमारे दिमाज में ये डाला गया है कि दवाओं से आप जि अपने आप से करके देखिए अगर दवा आपकी दवा की मात्रा लगातर कम हो रही है तो आप मान सकते हैं कि ये दवा ठीक कर दिए पहले दस गोलिया दी गए थी फिर पांच हो गई फिर तीन हो गई फिर दो दवा बंद होगे इसका मतलब दवा ने आपको ठीक कर दिया अगर आपकी दवा की मात्रा लगातर बढ़ रही है एक गोड़ी से बात शुरू हुई फिर दो हुई फिर पांच हुई साथ हुई लोग 20-20 मोलियां दिन की खाते हैं अगर आपकी दवा की मात्रा बढ़ रही है इसका मतलब है आप लगातर बिमार हो रहे हैं और बिमार ह तो आज तक दॉक्तर विशुपु को एंचोधरी बोलते हैं में दर लगता है एक भी ऐसा देख्ती दुनिया में मिने पता दीजिए दौ दवा शोड़ने से मरा हो मोत दवा खाते-खाते नोगों की होती है दवा शोड़ने से आज तक किसी की मौत नहीं हुई है वो दवा हम शोड़ सकते हैं बिनावाजा मत चोड़िये पीडाइट शुरू कीजिए जैसे जैसे आपके और एक दिन जो से तीन में आप हर तरह की दवा से प्री हो सकते हैं मेडिकन फ्री हो सकते हैं दोस्तों कि अब बहुत लंबा है इसके लिए आपको जानकर यह अगर है नहीं तो मैं बता देना चाहता हूं कि मेरा की क्लेनिंग अग्यांता की वजह से कैसे हम अग्यांता की वजह से कैसे हम थगा जा रहा है आपको मैं एक बात और बताना चाहते ही और कि टाइम लाव इंडिया की दो धर अचारा की रिपोर्ट है कि हर साल ने करोड भारतिय लोग इलाज कराने के चक्र में घरीब हो रहे हैं पहले रहीए है पहले दृब्या नहीं कि प्रेश लेता हूं मैं इस प्रेश की और पूरा एक महीन जो जब पी ट्रेश को अटेंड करता है उसको दोबारा किसी के पास जाने की जुरूद नहीं पड़ती हर विमारी को वो खुद हैंडल कर सकता है हर विमारी का इलाज वो अपने परिवार की अपने आस्टोस के लोग दो व्यक्ति 5,000 रुप्याथ देके में मेरे से च्रेंड ले रहे हैं अगर वो चार लोगों को प्रेरिट करेंगे लेने के लिए तो पांच जारा रुप्या उनको रीफंड कर दिया जाएगा वाःस कर दिया जाएगा मक्सद केवल एक है हम अधिक से अधिक लोगों को प पाएं मुझे पता है आप डाक्तर चौधरी के आफिस में संपर्क करने की कोशिश करते हैं नहीं हो पाता है क्योंकि बहुत भीड़ है बहुत रश है आप मुझे संपर्क करते हैं मैं फोन उता हूं लेकिन कुछ समय बात मेरे साथ भी यही होने बला है कि मैं सब लोगों के जवाब नहीं दे पाऊंगा इससा एक ही हल है हम बहुत सारे लोगों को यह चीज़ शिखा दे हमें हम आत्म निर्वर हो जाएं हम अपने आस्प्रोश के लोगों का घर के लोगों का इलाज खुद करना शुरू कर दें तभी समस्या का हल हो सकता है कि हम बहुत सारे लोगो को इन दबाओं के चक्र से बचा ले गरीब होने से लोगों आए हम लगातार हर साल क्रीग हो रहें हैं तो दोस्तों हर संडे के समिनार होगा इसमें एक तो जो arriv शुच सकते हैं और आप और अधिक लोगों को इस सेमिनार में ला सकते हैं, इसमें हम हर एत्वार एक एक बीमारी के लिए एक एक डिजीज के बारे में दिस्कस करेंगे, जानकारी देंगे, तो आप सबसे निवेदन है कि आप लगातर जुड़े रहिए इस एड्यूकेशन प्रोग्राम से, आप एक समय महसूस करेंगे, कि आज तक जो हमें बताया गया वो गलत था, आज तक जितनी दवाएं हमें खिलाए गई, वो बूझा किलाएगई आज तक जो आपरेशन हमारे किये गए, वो बिना वजा किये गए, कामनसेंस का यह सवाल आप से चाहता हूँ किया हम डॉक्टर के पास इस लिए जाते हैं कि हम जाए उसको फीश दे और वो捐 हमें जाते हम struct के पास त्थे में पथरी है हमारे गॉल फ्लैंजर में स्तोन है को बार निकालने पड़ेगी कि किद्नी में तोल है कितनी खराब है कि बदलना होगा क्या हम दॉक्टर के पास इतनी सारी फीच देके इसलिए जाते हैं कि वह हमारे शरीर के अंग निकाल निकाल के काट काट के ठेकता रहे मानम शरीर कोई कार नहीं है कोई गाड़ी नहीं है कि एक पुर्जा खराब हुआ वजार से नया पुर्जा लिया वह लगा दिया और प्रणा पुद्रत की अजबुत रचना है किसे कि ऐसे नौसके डॉक्तरों के हवाले मत जिन्नों ने प्रस्तम होने जा रही है कवारा हम नहीं जुड़ेंगे मुझे लगता है इतना नौलेज भी का दिया अगले इतवार हम फिर इसी वक्त जुड़ेंगे आप सब लोग अपने और लोगों को अपने फैमली के लोगों आस्परोश के लोगों को इस मिश्यूने के लिए बोल के जरिए केवल एक्सरसाइज के जरिए केवल पुदरती सूरज की धूप लेकर आप